नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the Khabardar news. Madhya Pradesh में पिछले कुछ दिनों से जमकर सियासी बवाल मचा हुआ है और इन्हीं सबके बीच सिंधिया समर्थित उन्नीस विधायकों के बैंगलोर में ठहरे जाने की खबर भी लगी थी, लेकिन उसके बावजूद madhya pradesh के कांग्रेस नेताओं के द्वारा बार बार यह कहा जाता रहा है कि बैंगलोर में ठहरे सभी विधायक कांग्रेस के समर्थन में हैं और वो सिंधिया जी के साथ नहीं जाने वाले हैं। इसके साथ ही साथ उनके द्वारा यह भी कहा जाता रहा है कि उन्हें बहला फुसला करके किसी तरीके से बैंगलोर में ठहराया गया है, लेकिन जब बहुमत साबित करने की बात होगी तो सदन के पटल पर वो सभी कांग्रेस का समर्थन देने वाले हैं। और इन्हीं सब के बीच कुछ विधायकों और कुछ मंत्रियों के वीडियो मैसेजेस वायरल होने लगे हैं, जिनमें वो स्पष्ट तौर पर कह रहे हैं कि वो सिंधिया जी के साथ हैं, जिनमें इमरती देवी, गोविंद सिंह राजपूत सहित कई नेताओं के बयान सामने आए हैं। अब कांग्रेस समर्थित नेताओं का यह भी कहना है कि जो वायरल हो रहे मैसेजेस हैं वो पुराने मैसेजेस हैं और फर्जी तरीके से वायरल किए जा रहे हैं। अब क्या है सही मामला, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आइए आपको दिखाते हैं वायरल हो रहे मैसेजेस जिनकी सहायता से सिंधिया समर्थित मंत्री और विधायक सिंधिया जी के साथ होने का दावा कर रहे हैं। अधिक जानकारी के लिए बने रहिए the Khabardar news के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।
बोलो। सम्मानीय साथियों, मैं आप सबसे कुछ अपने दिल की मन की बात कहना चाहता हूं। आज मैं जिस स्थिति में आया हूं, आज मुझे जो जवाबदारी मिली, चाहे आपकी सेवा करने के लिए आपने वोट दिया और मुझे इस लायक ताकतवर बनाने का काम श्रीमंत jyotiraditya scindia जी ने किया। मुझे आप बताइए कि मुझे नैतिकता के रूप में क्या करना चाहिए? मुझे शांत बैठना चाहिए या इस नेतृत्व को जो ग्वालियर चंबल संभाग और प्रदेश के विकास के लिए हमेशा संघर्षशील रहे हैं, परिवार की तरह उन्होंने अपने आप को विकास के लिए संकट के हर समय अपने आप को आपके बीच खड़ा पाया, उनके बीच मुझे रहना चाहिए। ये अंतरात्मा ने कहा कि हमें
सब लोग बाईस लोग बेंगलोर में हैं और सभी अपनी मर्जी से हैं, श्रीमंत jyotiraditya scindia जी के आशीर्वाद से हैं। और जहाँ अच्छा निर्णय लिया है महाराज ने कि हमको वे किसी जगह पे ले जा रहे हैं। अगर महाराज साहब किसी जगह पे नहीं ले जाते, हम लोगन से अगर वो कहते, सब मैं अपने से खुद कहती हूँ कि कुआं में गिरना है तो कुआं में भी गिरूंगी, पर महाराज के साथ रहूंगी। जहाँ हमारे श्रीमंत महाराजा साहब हैं वहाँ इमरती देवी है और जितने हम बाईस विधायक हैं सब हंसी खुशी से हैं और सब अपनी इच्छा से हैं। और महाराज की जो अपेक्षा उनने की है कांग्रेस वालों में, इतनी तो बीजेपी में भी कभी नहीं हुई थी। हमने भी दस साल बीजेपी में रहे हैं, विधायक बन करके, तो इतना बुरा हाल नहीं था जितना kamal nath जी ने कर दिया था। हम लोगों के क्षेत्र में हमने दस साल कहा हमारी सरकार आने दो, हमारी सरकार आने दो, लेकिन जब सरकार आई तो और इतनी बुरी तरह से हम बेहाल हो गए कि एक काम भी हमें कांग्रेस की सरकार में नहीं मिला है। और हमारी kamal nath जी ने बिल्कुल नहीं सुनी और खासकर तो सिंधिया महाराज के।
नेता jyotiraditya scindia के साथ था, आज भी jyotiraditya scindia जी के साथ हूँ, आगे भी jyotiraditya scindia जी के साथ रहूंगा। और जो हम लोगों ने बाईस लोगों ने इस्तीफा दिए, सबने अपनी अपनी स्वेच्छा से रिजाइन किया है।
मंत्री परम श्रद्धेय jyotiraditya scindia जी ने जो निर्णय लिया है वो किसी भी पार्टी में, चाहे बीजेपी में जाएंगे तो यहाँ बाईस के बाईस विधायक सब एक साथ हैं और सब स्वेच्छा से आए हैं, किसी के दबाव में नहीं है, कोई किसी के संपर्क में। सिंधिया जी जो निर्णय करेंगे उनके हर निर्णय में पूरे बाईस विधायक उनके साथ थे, हैं और रहेंगे।
मैं श्रीमंत महाराज jyotiraditya scindia जी के साथ हूँ, वो वो हमारे नेता हैं और आज मेरी जो हैसियत है जगपाल सिंह जज्जी की, वो श्रीमंत महाराज jyotiraditya scindia जी की वजह से, और जहां सिंधिया जी हैं वहां मैं हूं। विधायकी बहुत छोटी चीज है सिंधिया जी के लिए, हमें ये मौका मिला है उनके लिए त्याग पत्र देने का, उस हमें अपना सौभाग्य समझता हूँ।
बहुत बड़ा भ्रम फैलाया जा रहा है कि कांग्रेस के जो विधायक हैं, जो बेंगलोर आए हुए हैं, उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो भोपाल के संपर्क में हैं या किसी के संपर्क में हैं। हम लोग किसी के संपर्क में नहीं हैं और सब स्वेच्छा के साथ यहाँ आए हुए हैं और सारे विधायक, बाईस विधायक करीब हैं और तेईस दो और हमारे संपर्क में हैं। सारे लोग यहाँ अपने मन से आए हैं और सारे लोग सिंधिया जी के साथ हैं। उनके निर्णय से खुश हैं कि जो देश हित में वो निर्णय ले रहे हैं, जो राष्ट्र हित में निर्णय ले रहे हैं, वो सोच समझकर ही ले रहे होंगे। और हमारे बहुत से साथी जो मैंने देखा एयरपोर्ट पर कि जो जयपुर गए हैं, वो कह रहे हैं कि हम संपर्क में हैं। तो मैं स्पष्ट कहना चाहता हूं, ये भ्रम फैलाने वाला वाली बात है, कोई किसी संपर्क में नहीं है, सब खुश हैं। हाँ, जो लोग जयपुर गए हैं वो विधायक जरूर हम लोगों के संपर्क में है और वो कह रहा है कि हम लोगों को हम लोगों को साथ क्यों नहीं ले गए, हम यहाँ घुटन महसूस कर रहे हैं।
खबरदार हिंदी न्यूज़ चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।